Hello friends, foundation of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम इस लेक्चर में कुछ आर सॉफ्टवेयर के छोटे छोटे कमांड्स होते हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। और आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में भी हम लोगों ने इसी तरह के कुछ जो हमारे बेसिक एलिमेंट्री कमांड्स होते हैं उनके बारे में बात करी थी। तो उन्हीं एक कमांड्स को आगे बढ़ाते हुए हम इस लेक्चर में कुछ और कमांड्स के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे। हाँ, इसमें से कुछ कमांड ऐसे भी हो सकते हैं जो आपने बहुत बार इस्तेमाल किए हों और शायद वो आपको समझ में आ गया हो कि ये कमांड क्या होते हैं, बट फिर भी मैं उनको आपको यहाँ पे फिर से एक बार फॉर्मली बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए इन छोटे-छोटे कमांड को सीखने की कोशिश करते हैं। राइट, ओके, सो अब हम पहला कमांड हम जो यहाँ पे ले रहे हैं वो हमारा है प्रॉम्प्ट साइन। ये तो आपको देखिए अब मालूम पड़ ही गया है कि ये आपको मैंने बहुत आरंभ में बताया था कि जब भी हम आर कंसोल में आते हैं तो हमारा ये प्रॉम्प्ट साइन होता है और इसी के आगे हम अपने कमांड्स और सिंटैक्स को लिखने की कोशिश करते हैं। तो आप ये देखेंगे आर कंसोल में ये देखिए जो सिंबल्स होते हैं ये हमारे प्रॉम्प्ट साइन है। अब उसके बाद जो हमारा दूसरा कमांड है उसके बारे में भी आपको मालूम है। अगर हम उसको कोई वैल्यू अगर किसी वेरिएबल को असाइन करनी होती है तो आपने देखा है कि बहुत बार हमने लिखा है x equal to twenty. तो ये जो हमारा इक्वलिटी साइन है ये क्या है, इसको हम बोलते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। अर्थात कि हम कोई न्यूमेरिकल वैल्यू को किसी वेरिएबल के अंदर हम जमा करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पर जब हम असाइनमेंट ऑपरेटर्स की बात करते हैं तो हमारे पास दो तरीके के असाइनमेंट ऑपरेटर्स हैं। पहला असाइनमेंट ऑपरेटर है वो कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है, ये वाला सिंबल लेस देन और उसके बाद में एक डैश। और दूसरा हमारा ऑप्शन है ये हमारा इक्वलिटी साइन है जो हमारा एक साधारण चिन्ह होता है बराबर का। अब सवाल ये आता है कि ये दो असाइनमेंट ऑपरेटर्स कैसे आ गए। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि आर की शुरुआत करने का जो मोटिवेशन है वो एक एस प्लस सॉफ्टवेयर से आया था। तो जब हमारा एस प्लस सॉफ्टवेयर था, इस सॉफ्टवेयर के अंदर असाइनमेंट ऑपरेटर ये वाला था, लेस देन डैश। तो जब आर सॉफ्टवेयर को डेवलप किया गया तो उसी असाइनमेंट ऑपरेटर को यहाँ भी ऑप्ट कर लिया गया और सारी सारी प्रोग्रामिंग उसी की बेसिस पर होती रही।
आज से कुछ समय पहले, कुछ साल पहले जब हमारा आर का एक रिवाइज वर्जन, अपडेटेड वर्जन आया, तो उसमें से असाइनमेंट ऑपरेटर में ये जो बराबर का चिन्ह है इसको भी ऐड कर लिया गया। तो आज की तारीख में हमारे पास आर सॉफ्टवेयर के अंदर ये दोनों ऑपरेटर्स, बराबर का साइन और ये लेस देन और डैश, दोनों अवेलेबल हैं। अब एक सवाल ये आता है कि इन दोनों ऑपरेटर्स में अंतर क्या है। जब तक कि हम हम लोग जिस लेवल पर काम कर रहे हैं और जिस तरह के कैलकुलेशंस हम लोग कर रहे हैं, इसमें हमारे लिए इन दोनों ऑपरेटर्स में से कोई अंतर नहीं है। हम चाहे बराबर का सिंबल यूज़ करें या हम लेस देन डैश का सिंबल यूज़ करें, दोनों के आउटकम सेम आने हैं और कहीं पे कोई समस्या नहीं आने वाली है। हो सकता है कोई जो बहुत डीप प्रोग्रामिंग करते हों उनके लिए शायद कुछ अंतर आ जाए, उसके बारे में हमारे लिए कहना बहुत कठिन है। लेकिन जहाँ तक इस कोर्स का सवाल है और इसके आगे आप जो भी अपना कार्य करेंगे, साधारणतया इन दोनों सिंबल्स के यूज़ करने से कोई समस्या नहीं आने वाली है। अब देखिए, अब मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि अगर आपने कोई वैल्यू 20 है उसको एक वेरिएबल x में असाइन करने की कोशिश करते हैं, उसको कैसे किया जाए। उसको हम लिख देते हैं x लेस देन डैश ट्वेंटी और अथवा हम x इक्वल टू ट्वेंटी भी लिख सकते हैं। तो इन दोनों केसेस में जो हमारी वैल्यू 20 है ये हमारे वेरिएबल x को असाइन हो जाएगी। अब यहाँ तो हमने बात करी कि हम किसी न्यूमेरिकल वैल्यू को किसी वेरिएबल में असाइन कर रहे हैं, लेकिन हम न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ में किसी वेरिएबल को भी किसी और वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हमने लिया वेरिएबल लिया x और उसको वैल्यू दे दी 20। अब हमने x को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया। ये जो हमारा सिंबल है स्टार का, इसका मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, अर्थात गुणा। तो जब हम ऐसा करते हैं तो ये हमारा 2 इंटू एक्स ये हमारा y के अंदर असाइन हो गया। और अगर हम एक और वेरिएबल डिफाइन करते हैं x प्लस वाई, तो यह भी हमारा z के अंदर असाइन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि x equal to twenty number है जो x में असाइन हो गया, और 2x और x प्लस वाई ये हमारे वेरिएबल है, ये भी हमारे y और z के अंदर असाइन हो गए। राइट, अब हम आपको इसको पहले आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा देते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसे देखिए यहाँ पर हमने लिखा x इक्वल टू ट्वेंटी और हमने लिया यहाँ पे x, देखिए ये आ गया। अब इसकी जगह अगर हम यहाँ पे x लेस देन डैश थर्टी कर देंगे अगर हम, तो क्या होना चाहिए, x की जो वैल्यू ट्वेंटी है वो थर्टी से रिप्लेस हो जानी चाहिए। अब आप देखिए यहाँ पे क्या हो गया, x थर्टी हो गया। अब चाहे आप इसको ऐसे लिखें या आप अगर यहाँ पे कोई ब्लैंक स्पेस भी देना चाहें तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप देखेंगे x की वैल्यू फिर भी थर्टी रहती है। और अगर आपने कोई नया वेरिएबल लिया y और उसको अगर आपने टू इंटू एक्स कर दिया और y की वैल्यू देखिए तो ये आपकी क्या हो जाएगी, टू इंटू थर्टी, ये हमारे कितना हो गया साठ। और अगर हम कोई एक वेरिएबल लेते हैं z और इसको हम डिफाइन कर देते हैं x प्लस वाई, तो x और y दोनों हमारे देखिए वेरिएबल्स हैं और हम देखेंगे कि z की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, थर्टी प्लस सिक्सटी नाइन्टी। तो इस तरीके से हमने अपने वैल्यूज़ और वेरिएबल दोनों को हम किसी वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं। अब यहाँ तो हमने बात करी कि अगर हमारी कोई न्यूमेरिकल वैल्यू है उसको अगर मुझे किसी वेरिएबल में असाइन करना है तो उसके लिए हम x less than hyphen twenty या x इक्वल टू ट्वेंटी को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास जो वैल्यूज़ है वो दो तरह की हो सकती हैं। अभी जो हम बात कर रहे हैं, एक नंबर और दूसरा कैरेक्टर। कैसे उदाहरण के लिए अगर हम कोई शब्द लेते हैं एप्पल, तो एप्पल तो कोई न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं है, तो ये हमारी कैरेक्टर है। तो ये जो हमारे कैरेक्टर्स हैं इनको किसी वेरिएबल में असाइन करने के लिए हम उनको डबल कोट्स या सिंगल कोट्स के अंदर देते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पे लिखा एप्पल और यहाँ पर मैंने उसको डबल कोट्स के भीतर दे दिया, तो ये जो एप्पल की वैल्यू है ये यहाँ पे एक्स में असाइन कर देगा। और ऐसी अगर हम मान लीजिए इस इक्वलिटी साइन की जगह अगर हम लेस देन और डैश साइन का भी उपयोग करना चाहें, हम यहाँ पे कर सकते हैं x greater than dash apple one, तो यहाँ पे जो एप्पल वन की वैल्यू है जो हमने डबल कोट्स के अंदर में दी हुई है ये हमारी x के अंदर असाइन कर देगा।
और अगर हम डबल कोट्स की जगह अगर हम सिंगल कोट्स को भी अगर हम लिखना चाहें तो देखिए यहाँ पर मैंने इक्वलिटी साइन और लेस देन हाइफन साइन को इस्तेमाल करते हुए मैंने यहाँ पे डबल कोट्स की जगह मैंने सिंगल कोट्स भी रख दिया तो भी हमारी ये वैल्यूज़ इसके अंदर असाइन हो जाएंगी। और ये देखिए ये यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट भी है, हम आपको इसको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते भी हैं। X इक्वल टू ट्वेंटी यहाँ पे लिया आपने तो x की वैल्यू ट्वेंटी आ गई, x की वैल्यू एप्पल लिया तो उसने कह दिया कि ये तो कुछ गलत हो गया। तो अब जब आपने एप्पल को डबल कोट्स में दिया तो उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया। और इसी एप्पल को आपने अगर डबल कोट्स की जगह अगर सिंगल कोट में दिया तो भी उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो चलिए पहले मैं हम आपको इसको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं और फिर हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो न्यूमेरिकल वैल्यू के बारे में तो हम बात कर चुके हैं, तो अब हम यहाँ पर x इक्वल टू एक कैरेक्टर की बात करते हैं, एप्पल। देखिए इसने हमको क्या दिया, एरर। क्यों? क्योंकि मैंने इसको डबल कोट्स में नहीं दिया था। अब हमने दे दिया x equal to double quotes में एप्पल, ऐसे ये देखिए हमारा क्या हो गया, x एप्पल। और अगर यहाँ पर आप अगर इक्वलिटी साइन की जगह आप अगर ये लेस देन और हाइफन साइन भी इस्तेमाल करना चाहें या लेस देन डैश साइन को इस्तेमाल करना चाहें तो भी आप इसको एप्पल के अंदर अगर देंगे तो देखिए तब भी हमारे एक्स हमारा यहाँ पर एप्पल की तरह असाइन हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे डबल कोट्स की जगह आप अगर सिंगल कोट्स भी अगर देना चाहते हैं तो आप अगर देखिए मैं यहाँ पे देता हूँ सिंगल कोट्स से बनाना, सिंगल कोट्स में तो देखिए क्या हो गया, एक्स की वैल्यू क्या हो गई, बनाना। और अगर हम यहाँ पे अगर हम इक्वलिटी साइन की जगह अगर हम मान लीजिए लेस देन हाइफन साइन देते हैं तो भी देखिए एक्स की वैल्यू क्या आ गई, बनाना। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, देखिए यहाँ पे ये जो वैल्यू आई है बनाना, इसमें भी डबल कोट्स है और जो यहाँ पे वैल्यू आई है एप्पल, इसमें भी डबल कोट्स है। लेकिन जब आपने इसकी वैल्यू एंटर करी थी तो यहाँ पे आपने सिंगल कोट लिया था और यहाँ पर आपने डबल कोट लिया था। तो अगर हम आपको खाली ये आउटकम देते हैं तो, तो इस आउटकम को दे करके आप, आप ये नहीं पता कर सकते हैं कि आपने जो x की वैल्यू को दिया था वो सिंगल कोट में दिया था या डबल कोट में दिया था, लेकिन इससे कोई अंतर भी नहीं पड़ता है। ओके ओके, अब हम एक और एस्पेक्ट की बात करते हैं और हम आपको एक और जो हमारा प्रोग्रामिंग में बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है उसको बताते हैं कि उसको कैसे एग्जीक्यूट किया जाए।
अब आप ऐसे सोचिए कि जब भी आप कभी प्रोग्रामिंग करते हैं, प्रोग्रामिंग के बाद आपको उस प्रोग्राम को कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ या वैल्यूज़ होती हैं जो बाहर से आती हैं, उसके ऊपर आपको उसको एग्जीक्यूट करना पड़ता है और ये वैल्यूज़ एक किसी फ़ाइल के रूप में आपके पास आ जाती हैं और फाइल के अंदर कुछ डेटा है, कुछ वेरिएबल है इत्यादि हैं। वो न्यूमेरिक है कि कैरेक्टर है, इसको कैसे देखा जाए? और अब फाइल में आप ये मान सकते हैं कि उसके अंदर लाख, दस लाख, सौ लाख, सौ करोड़ वैल्यूज़ हैं, तो उनको मैनुअली तो नहीं देखा जा सकता है कि फ़ाइल को खोल करके आप एक एक वर्ड को, एक एक लाइन को देख रहे हैं कि ये न्यूमेरिकल है कि कैरेक्टर है। तो आपको कोई एक ऐसा आर में कमांड चाहिए होता है जहाँ से आप ये देख करके मालूम कर सकें कि जो भी आपके फाइल के अंदर डेटा वैल्यू दी हुई है ये क्या है, ये न्यूमेरिकल है या ये कैरेक्टर है। और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? क्योंकि हमारे जो मैथमेटिकल टूल्स होते हैं वो हमारे न्यूमेरिकल और कैरेक्टर के लिए अलग-अलग होते हैं। जो हमारे स्टैटिस्टिकल टूल होते हैं दोनों के लिए अलग-अलग होते हैं। इसलिए अगर आप यह जानना चाहते हैं कि कोई एक वेरिएबल में जो वैल्यूज़ दी हुई हैं, कोई एक नंबर दिया हुआ है, वह न्यूमेरिक है कि नहीं है, उसका हमारा कमांड होता है is dot numeric, I S dot N U M E R I C, और पैरेंथेसिस में आपको उस वेरिएबल की वैल्यू लिखनी है जिसके बारे में आप ये मालूम करना चाहते हैं। और उसी तरीके से अगर आप ये मालूम करना चाहते हैं कि कोई एक वैल्यू जो आपके पास आई है वो कैरेक्टर है कि नहीं है, उसके लिए हमारा कमांड होता है is dot character, I S dot C H A R A C T E R, और पैरेंथेसिस में आपको अपना वेरिएबल देना होता है जिसके बारे में आप मालूम करना चाहते हैं। अब ये जो हमारे दोनों कमांड है, इस डॉट न्यूमरिक और इस डॉट कैरेक्टर, दोनों का जो आउटकम होता है वो एक लॉजिकल वेरिएबल होता है। ये लॉजिकल वेरिएबल क्या होते हैं इसके बारे में हम बाद में विस्तार से बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम आपको ये बता दें कि हमारे पास दो लॉजिकल वेरिएबल होते हैं, एक होता है ट्रू और एक होता है फॉल्स। अगर आप यहाँ पे ध्यान दें, जिस तरीके से मैंने ट्रू और फॉल्स लिखा हुआ है, इसमें सारे के सारे अक्षर हमारे अपर केस है, अर्थात कैपिटल लेटर्स में है। तो जब हम कैपिटल लेटर्स में ट्रू और कैपिटल लेटर्स में फॉल्स लिखते हैं तो ये हमारे लॉजिकल वैल्यूज़ होती हैं, लॉजिकल वेरिएबल्स होते हैं और ये रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं, अर्थात कि इनको हम और कहीं पे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं।
और इनका जो अर्थ होता है, ट्रू का मतलब ट्रू, सच, और फॉल्स का मतलब झूठ, गलत। और आपको साथ में ये भी यहाँ पे केयरफुल रहना है कि ये ट्रू और फॉल्स जब तक ये सारे के सारे इसमें अक्षर कैपिटल लेटर्स में लिखे जाएंगे तभी तक ये रिजल्ट वर्ड होता है। लेकिन अगर आप ऐसे ट्रू को लिखना चाहें कि आपने कैपिटल टी कर दिया और बाकी अक्षरों को लोअर केस में कर दिया, या आपने टी को स्मॉल कर दिया बाकी लेटर्स को कैपिटल कर दिया, या कोई भी और लिया इसके अलावा, तो ट्रू और फॉल्स दोनों के केस में है कि वो तब हमारे लॉजिकल वेरिएबल नहीं होते हैं। तो अब देखिए हम इसको यहाँ पर ऑपरेट करते हैं और इसका जो आउटकम है उसको समझने की कोशिश करते हैं कि उस, उसका आउटकम हमको क्या कह रहा है। जैसे उदाहरण के लिए हम लेते हैं यहाँ पे x equal to twenty. अब मुझे आप बताइए ये जो 20 वैल्यू है ये क्या है, न्यूमेरिक है कि कैरेक्टर है? ये तो न्यूमेरिक है। तो अब हम जब यहाँ पे अपना कमांड लगाएंगे इस डॉट न्यूमेरिक और पेरेंथेसिस में देंगे ये वाली वैल्यू x अर्थात 20, इसका आंसर क्या आना चाहिए? ये आ गया ट्रू, मतलब सत्य। अर्थात कि जब हमने ये क्रॉस चेक करने की कोशिश करी कि ये जो वैल्यू 20 हमारा नंबर है कि नहीं है, हम कह रहे हैं क्या ये नंबर है, तो इसका उत्तर आता है हाँ, ये वचन सही है और यह न्यूमेरिक है। अब इसी चीज़ को अगर आप एक और कमांड से देखिए, इस डॉट कैरेक्टर एक्स, मतलब कि x equal to twenty ये जो आपने लिया हुआ है, क्या ये कैरेक्टर है? जब आपने इसको क्रॉस चेक करने की कोशिश करी तो उत्तर आ गया फॉल्स, गलत। और ये तो बात भी सही है, ये जो x आपका है ये तो न्यूमेरिक है, कैरेक्टर थोड़ी है। अब हम एक और उदाहरण लेते हैं। अब हम एक कैरेक्टर लेते हैं एप्पल, और इसको मैंने डबल कोट्स में एक नए वेरिएबल y में असाइन कर दिया। और हम यहाँ पर देखते हैं इस डॉट कैरेक्टर y, अर्थात कि जो y के अंदर वैल्यू है क्या वो कैरेक्टर है? और उत्तर आता है हाँ, यह सही है और ये ठीक भी है क्योंकि एप्पल तो एक कैरेक्टर है। और फिर हम देखते हैं कि इस डॉट न्यूमेरिक y, मतलब कि ये जो y हमने लिया है एप्पल, क्या ये न्यूमेरिक है? उत्तर आता है गलत, फॉल्स।
तो ये जो हमारे कमांड हैं एस डॉट न्यूमरिक और एस डॉट कैरेक्टर, इसके द्वारा आप कोई भी वेरिएबल के बारे में पता कर सकते हैं कि वो न्यूमरिक है कि कैरेक्टर है। और आपको ये ध्यान रखना है कि अगर हम मान लीजिए सारे नंबर लेते हैं टू, फाइव और एक हमने ले लिया बीच में एप्पल, फिर ले लिया सेवन, नाइन, तो ये जो हमारा डेटा सेट है या जो जिस वेरिएबल में ये वैल्यूज़ हमारी में सेव करी गई हैं, क्या ये कैरेक्टर है कि न्यूमेरिक है? जैसे न्यूमेरिक वैल्यू में अगर कोई भी एक कैरेक्टर वैल्यू आ जाती है उसको हम कैरेक्टर की कैटेगरी में क्लासीफाई कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ पर इसी ऑपरेशन का स्क्रीन शॉट भी है जो मैंने आपको दिखाने की कोशिश करी है। अब इसके बाद हम आपको एक काम और करना सिखाते हैं कि अगर हमारे पास कोई एक वैल्यू है जो एक न्यूमेरिक है, उसको हम अगर एक कैरेक्टर के फॉर्म में चेंज करना चाहें तो कैसे किया जाए, या अगर कोई हमारे पास एक वैल्यू है जो कैरेक्टर के फॉर्म में है उसको न्यूमेरिक फॉर्म में कैसे किया जाए। तो अगर किसी नंबर को अगर हम किसी को अगर हम कैरेक्टरिस्टिक फॉर्म में चेंज करना चाहें या अगर हम किसी कैरेक्टर को अगर हम नंबर के फॉर्म में करना चाहें तो उसके बाद हमारे पास यहाँ पे दो कमांड्स होते हैं, एस डॉट न्यूमरिक और एस डॉट कैरेक्टर। तो जो एस डॉट न्यूमरिक है वो किसी कैरेक्टर वैल्यू को किसी न्यूमरिक फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है, और ये जो कमांड है एस डॉट कैरेक्टर, ये हमारा किसी न्यूमेरिक वैल्यू को कैरेक्टर में चेंज करने के लिए इस्तेमाल होता है। अभी हम खाली न्यूमेरिक और कैरेक्टर की बात कर रहे हैं, बाद में हमारे पास जब और भी तरीके का डेटा सेट आता है देन हम उसमें से किसी भी डेटा सेट को अगर मुझे नंबर फॉर्मेट में चेंज करना है तो हम कमांड यूज़ करेंगे एस डॉट न्यूमरिक, और अगर किसी वैल्यू को अगर मुझे कैरेक्टर के फॉर्म में करना है तो हम उसमें से इस्तेमाल करेंगे एस डॉट कैरेक्टर। अब एक सवाल तो यही आता है कि अगर हम खाली न्यूमेरिक और कैरेक्टर की बात करते हैं तो ऐसा कब संभव होगा कि हमको इस तरह के चेंज करना हो। अब जैसे अगर हम आपसे कहते हैं कि एक हमारे पास कुछ डेटा सेट है जहाँ पर हमने लिया है x इक्वल टू वन, अगर हमारा कोई स्टूडेंट अगर एक मेल है, और दो लिया है x की वैल्यू को अगर कोई स्टूडेंट हमारा फीमेल है। अब आप ये बताइए, अगर हमारे पास इस तरह का डेटा आता है वन टू वन टू, तो क्या अगर हम यहाँ पे one plus two plus one plus two करेंगे इसका कुछ मतलब होगा? नहीं, ये गलत होगा। लेकिन समस्या क्या है? समस्या यह है कि हम जब आर में बात कर रहे हैं तो आर के अंदर हम जैसे ही one plus two plus one plus two करेंगे, आर इसको मैथमेटिकल फॉर्मेट में ले लेगा और ये मुझको इसका सम छः बता देगा, जो हम नहीं चाहते हैं।
तो इसको कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास तरीका ये है कि ये जो वन लिखा हुआ है इसको हम ऐसे डबल कोट या सिंगल कोट में दें, और ये जो टू लिखा हुआ है इसको हम डबल कोट या सिंगल कोट में दें। तो ये जो वन और टू हमारा देन हमारा एक कैरेक्टर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब इस कार्य को कैसे किया जाए, अब हम आपको देखिए यहाँ पे एक उदाहरण लेकर के समझाते हैं। अगर मैंने कोई एक वैल्यू ले ली x इक्वल टू ट्वेंटी, तो ये तो देखिए नंबर है। अब ये मुझको पहले मालूम करना है कि नंबर है कि नहीं है, तो उसके लिए कमांड हमारा क्या हो गया, इस डॉट न्यूमरिक। और यहाँ से हमने इस, इस बात को जांच लिया कि इसका उत्तर आ गया सत्य, ट्रू, अब अर्थात कि x हमारा 20 न्यूमरिक है। अब हम इस x को कैरेक्टर के फॉर्म में बदलना चाहते हैं, तो हमने कमांड यूज़ किया एस डॉट कैरेक्टर और पैरेंथेसिस में लिख दिया x। अब ये जो x था ये आपका 20 था, जो नंबर था, अब यहाँ पर आया तो ये कैरेक्टर के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा और इसकी जो वैल्यू है उसको मैंने y के अंदर सेव कर लिया। अब जरा से यहाँ पे क्रॉस चेक करते हैं कि जो हमारा आउटपुट आया है y वो क्या न्यूमरिक है। उसके लिए हम कमांड यूज़ करते हैं इस डॉट न्यूमरिक और पैरेंथेसिस में लिखते हैं y, उत्तर आता है फॉल्स, अर्थात अब y जो है उसने x के कैरेक्टर को बदल दिया है। जो पहले न्यूमरिक था अब वो कुछ और हो गया है। अभी क्या हो गया हम चेक करते हैं। अब हम कहते हैं कि इस डॉट कैरेक्टर y, अर्थात क्या y क्या कैरेक्टर है, उत्तर आता है सत्य। और अगर हम y की वैल्यू को देखने की कोशिश करते हैं तो ये हमारा आ जाता है y इक्वल टू ट्वेंटी, लेकिन अब ये डबल कोट्स के अंदर आ रहा है, तो इसका मतलब है कि ये हमारा कैरेक्टर है। और इसी चीज़ को मैंने देखी यहाँ पर आपको ऑपरेशन करके दिखाया हुआ है, यहाँ पे आपको ये पता चल जाएगा, राइट। अब उसी जगह पर हम अगर इसका उल्टा करते हैं, हम एक कैरेक्टर लेते हैं एप्पल, डबल कोट्स में लिखा हुआ है, और इसको हम एक वेरिएबल y में असाइन करते हैं और यहाँ पे हम क्रॉस चेक करते हैं इस डॉट न्यूमरिक y, उत्तर जाता है फॉल्स, अर्थात कि भाई ये न्यूमरिक नहीं है, ये तो कुछ और है। हम फिर हम चेक करते हैं ये इस डॉट कैरेक्टर y, अर्थात क्या y कैरेक्टर है, उत्तर आता है हाँ। अब हम क्या चाहते हैं कि ये जो एप्पल हमारा कैरेक्टर है ये हमारा न्यूमरिक में बदल जाए। तो अब देखिए यहाँ पर जब हम ऐसा कार्य करने की कोशिश करते हैं और हम अपना कमांड देते हैं एस डॉट न्यूमरिक और पेरेंथेसिस में लिखते हैं वाई, तो ये मुझको यहाँ पे उत्तर देता है warning message an S introduce by coercion. Coercion का मतलब होता है ज़बरदस्ती।
forcefully. इसका क्या मतलब हुआ? पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में काम करते हैं और अगर हमारे पास कुछ मैसेज आ रहा है तो हमारे पास दो तरह के मैसेज होते हैं। एक होता है एरर और एक होता है वार्निंग। दोनों में क्या अंतर होता है? वार्निंग तो इसकी जैसे चेतावनी होती उसी तरह की बात है कि चेतावनी दी जा रही है कि ऐसा करने में कुछ गलत हो सकता है, लेकिन आप उसको कर तो सकते ही हो। लेकिन जब हम एरर की बात करते हैं उसमें है कि अगर कहीं पे प्रोग्रामिंग में गलती हो रही है और प्रोग्राम उसको एग्जीक्यूट नहीं कर सकता है और प्रोग्राम वहीं पर रुक जाएगा, तो जब भी कभी हमारे पास वार्निंग मैसेज आते हैं इसका मतलब ये होता है कुछ कहीं पे ऐसा हो रहा है जहाँ पे एक कोई नियम का उल्लंघन हो रहा है। अब आर हमसे कह रहा है कि आप एक बार देख लीजिए कि ये नियम का उल्लंघन अपने आप से हो रहा है या ये आपकी इच्छा थी। तो इसीलिए यहाँ पर ये हमको वार्निंग मैसेज दे रहा है। अब हमको समझना है कि ये वार्निंग मैसेज क्या कहने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे देखिए इसने एक वर्ड लिखा हुआ है कैपिटल एन कैपिटल ए। हमारे पास दो तरह के वर्ड होते हैं, एक कैपिटल एन कैपिटल ए और एक होता है null, capital N U double L, और ये दोनों हमारे अपर केस अल्फ़ाबेट्स में लिखे जाते हैं कैपिटल लेटर में। ये जो दोनों वर्ड्स होते हैं, जैसे हमने ट्रू और फॉल्स की बात करी थी पहले, उसी तरीके से ये भी हमारे रिजर्व वर्ड्स होते हैं और इनका कुछ अपना इंटरप्रिटेशन होता है। जैसे एन ए का मतलब आप एक मोटी मोटी भाषा में कर सकते हो, it is like not available. अब ये एन ए और एन और जो एन यू डबल एल के दोनों के बहुत सारे माने होते हैं और इनके बहुत सारे काम होते हैं। इसके बारे में हम आगे आने वाले लेक्चर्स में और विस्तार से बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर हम आपको ये समझाना चाहते हैं कि यहाँ पर ये हो क्या रहा है। इसने वाई था एप्पल जो एक कैरेक्टर है और आप, आप उसको ज़बरदस्ती एक एप्पल को नंबर में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या ऐसा संभव है? नहीं। इसीलिए वहाँ पर उसने उसको कन्वर्ट तो कर दिया, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आया कि एप्पल को हम कौन से ऐसी संख्या से रिप्लेस करें, तो उसने वहाँ पे लिख दिया एन ए। और उसके बाद आप अगर देखेंगे जो उसका आउटकम आया है उसको मैंने z के अंदर स्टोर कर दिया है। और अगर z को आप अगर देखेंगे इस डॉट न्यूमेरिक z, कहता है ट्रू, यस ये न्यूमेरिक है, क्योंकि एन ए और जो नल है इनका जो कैरेक्टर हमारा न्यूमेरिक है। और हम देखते हैं कि क्या z हमारा कैरेक्टर है, इस डॉट कैरेक्टर z, कहता है फॉल्स, और z की वैल्यू देखिए क्या आ गई, एन ए। तो ये इसका मतलब है।
राइट। अब हम जरा सा इन चीज़ों को आपको आर कंसोल में करके दिखाते हैं और साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यही ऑपरेशन जो मैंने आपको करके दिया इसका स्क्रीनशॉट भी मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। अब हम देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ों को लेते हैं। अब हम कहते हैं यहाँ पे x इक्वल टू मैंने एक वर्ड ले लिया, नंबर ले लिया ट्वेंटी और हमने कह दिया इस डॉट न्यूमरिक x, अर्थात क्या x क्या न्यूमरिक है, आंसर आ गया फॉल्स। और फिर हमने कहा इस डॉट कैरेक्टर, जो हमारा x, x क्या हमारा कैरेक्टर है, ये आ गया फॉल्स। अब ऐसे ही y हमने ले लिया, मान लीजिए एप्पल। अब एप्पल तो कैरेक्टर है। अब हम यहाँ पे देखते हैं क्या y हमारा क्या कैरेक्टर है, उत्तर आता है यस, ट्रू। और अगर हम देखते हैं कि y क्या हमारा न्यूमरिक है, उत्तर आता है फॉल्स। अब हम जरा सा इन नंबर्स को जो हमारे न्यूमरिक और कैरेक्टर है इनको हम इंटरचेंज करने की कोशिश करते हैं, अर्थात नंबर को कैरेक्टर और कैरेक्टर को नंबर बनाने की कोशिश करते हैं। तो अब हमने कहा कि x इक्वल टू हमारा है ट्वेंटी, तो ये तो हमारा नंबर है। अब इसको हम एस डॉट कैरेक्टर करते हैं, एस डॉट कैरेक्टर एक्स। अब देखिए कि इसकी वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी आ गई, लेकिन अभी देखिए ये डबल कोट्स के अंदर है ये। और वही आप अगर y को यहाँ पर लेते हैं से एप्पल, और इसको आप अगर एस डॉट न्यूमरिक बनाने की कोशिश करते हैं तो देखिए क्या अंतर आ गया, उत्तर आ गया एन ए, अर्थात इसकी जो वैल्यू आई है ये एन ए और साथ में एक वार्निंग मैसेज भी है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ और करके मैं दिखा सकता हूँ कि अगर हम मान लीजिए z को लेते हैं, जैसे डबल कोट्स में मैंने ले लिया टू, ये भी हमारा कैरेक्टर है। अब देख लीजिए इस डॉट कैरेक्टर z, उत्तर है ट्रू। अब क्या उसको हम एस डॉट न्यूमरिक में हम उसको बदल सकते हैं, एस डॉट न्यूमरिक z, अंतर आ गया टू, दो। अर्थात जब मैंने किसी नंबर को कैरेक्टर फॉर्म में दिया था तो वो तो नंबर में कन्वर्ट हो गया, और जो मैंने पहले ही एक नंबर को कन्वर्ट को कैरेक्टर में कन्वर्ट किया था वो भी हो गया था। तो जहाँ पर मैंने एप्पल की बात करी है, एप्पल को चूँकि हम किसी नंबर में कन्वर्ट नहीं कर सकते इसलिए यहाँ पर ऐसा हुआ है। और लेकिन अगर हम कोई किसी नंबर को अगर हम डबल कोट्स में कैरेक्टर फॉर्म में देंगे तो उसका मुझको एज न्यूमरिक आंसर मिल जाएगा। ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको कुछ और बातों के बारे में बताते हैं। देखिए, जब भी कभी हम अपनी कोई प्रोग्रामिंग करते हैं तो प्रोग्रामिंग में हम बहुत सारे वेरिएबल्स को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मैंने कह दिया कि हमने यूज़ किया x equal to height, y से वेट, z से एज। अब यह जब प्रोग्राम हम लिख करके कहीं आगे भेज देते हैं, जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए मैंने IIT कानपुर में ये प्रोग्राम लिखा और उसको मैंने कहीं और भेज दिया, तो अब अगले को क्या समझ में आएगा कि x क्या है, y क्या है, z क्या है। तो हम एक काम क्यों नहीं करते हैं, अपने प्रोग्राम के अंदर ही हम अगर ये बात लिख दें कि x हमारा हाइट है, y हमारा वेट है, z हमारा एज है इत्यादि, तो जिसको हम प्रोग्राम भेज रहे हैं उसके लिए भी समस्या कम हो जाएगी। और अगर कुछ समय के बाद हम खुद भी अगर उस प्रोग्राम को देखना चाहेंगे तो हमको याद आ जाएगा कि मैंने x, y और z से किन किन वेरिएबल्स को इंडिकेट किया था। तो अब समस्या ये है कि आर के अंदर आप इस बात को किस तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे, क्योंकि आर के अंदर अगर आपने कुछ भी लिखने की कोशिश करी वो तो उसको मैथमेटिकल मानता है। तो इस कार्य को करने के लिए अगर हम जो भी हमारी लाइन है उसके पहले अगर हम हैश का सिंबल जो हमारे कीबोर्ड पे होता है उसको अगर हम लिख देंगे तो हैश सिंबल के आगे हम जो भी कुछ लिखेंगे वो सब हमारा कमेंट के फॉर्म में आ जाएगा। और जैसे ही हमको आर के कंट्रोल को पहली जगह पर हैश का सिंबल मिलेगा, वह उसके आगे लिखे हुए सारे के सारे जो भी कमांड्स हैं, कैरेक्टर्स हैं, उनको लाइन्स हैं, उनको इग्नोर कर देगा। जैसे उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पे देखिए लिखा अपने इस प्रॉम्प्ट साइन के आगे hash mu is the mean. आप अगर यहाँ पे एंटर करेंगे कोई समस्या नहीं आएगी। आपने लिखा hash x less than hyphen मतलब x equal to twenty. Now ये जो x इक्वल टू ट्वेंटी है इस पर कोई ऑपरेशन नहीं होगा, ये खाली बस एक स्टेटमेंट की तरह, कमेंट की तरह ही यहाँ पर लिखा रहेगा। जबकि आप अगर x इक्वल टू ट्वेंटी आप अगर अपने आर कंसोल में लिख देते हैं तो इसका मतलब हो जाता है कि x को आपने ट्वेंटी वैल्यू असाइन कर दी है। देखिए यही का मैं आपको देखिए आर कंसोल में करके दिखाता हूँ। देखिए आपने यहाँ पर लिखा जैसे कि म्यू इज़ द मीन. अब यहाँ पे देखिए ये कुछ कह रहा है एरर, लेकिन अगर आपने इस लाइन को लिखने के पहले यहाँ पर अगर हैश साइन लगा दिया है तो देखिए फिर कोई समस्या नहीं है। और अगर यहाँ पर आप अगर मान लीजिए अगर आप लिखते हो कि x इक्वल टू ट्वेंटी, तो जैसे ही आपने लिखा देखिए x की वैल्यू ट्वेंटी आ गई, लेकिन आप ये नहीं चाहते हो, अब अगर आप अगर यहाँ पर अगर लिख दो हैश x इक्वल टू मान लीजिए पचास, अब आप अगर देखेंगे तो इसमें कुछ नहीं हुआ और अगर आप x की वैल्यू देखेंगे तो ये आपको पहली वैल्यू ही आ रही है। इसने x इक्वल टू पचास के पहले आपने हैश साइन लगा दिया है तो उसमें कुछ चेंज नहीं आया। तो ये फ़र्क होता है। तो इस तरीके से हम अपने अगर प्रोग्राम में कोई भी लाइन लिखने के पहले अगर हम पहले स्थान पर अगर हम हैश साइन को लगा देंगे तो हमारा उसके आगे जो भी कुछ लिखा हुआ है उसको आर उसके ऊपर कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन नहीं करेगा और उसके स्किप कर देगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, जो आपका आर सॉफ्टवेयर होता है ये आपका केस सेंसिटिव होता है, अर्थात आर सॉफ्टवेयर में स्मॉल लेटर्स और कैपिटल लेटर्स जो हमारे अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट्स होते हैं उनमें फ़र्क होता है। दोनों को आर अलग-अलग मानता है कि अगर आप स्मॉल एक्स और कैपिटल एक्स अगर लिखेंगे तो आर की भाषा में ये दोनों अलग-अलग स्टेटमेंट हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे लिखें कि x इक्वल टू ट्वेंटी और यहाँ पे हमने लिख दिया कैपिटल एक्स और हमने लिख दिया स्मॉल एक्स इक्वल टू ट्वेंटी, ये दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं। जैसे देखिए मैं आपको उदाहरण के तौर पे यहाँ पे करके दिखाता हूँ स्क्रीनशॉट में कि मैंने लिया स्मॉल एक्स, लोअर केस में एक्स की वैल्यू ले ली ट्वेंटी, तो देखा कि स्मॉल एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। अब मैंने यहाँ पे टाइप किया कैपिटल एक्स, तो ये कह रहा है कि अरे कैपिटल एक्स है ही नहीं यहाँ पर। अब हमने क्या किया, मैंने यहाँ पे लिख दिया capital X, capital X equal to thirty और यहाँ पर मैंने अब टाइप किया कैपिटल एक्स इक्वल टू, अब देखिए इसकी वैल्यू आ गई थर्टी, ट्वेंटी नहीं आई, जबकि जब आपने स्मॉल एक्स टाइप किया तो इसकी वैल्यू आ गई ट्वेंटी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आर सॉफ्टवेयर में और इसको आपको हरदम ध्यान रखना चाहिए कि आर प्रोग्रामिंग में जब भी आप कर रहे हैं तो आपकी ये लोअर केस और अपर केस दोनों अलग-अलग होते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम गलती से अपनी प्रोग्रामिंग में इस बात का ध्यान नहीं रखते हैं और बाद में जो एरर आती है उसको ढूंढना भी कठिन हो जाता है। और इसीलिए आप ध्यान देंगे जब भी मैंने आपको किसी फंक्शन या कमांड के बारे में बताया है तो कहीं पर अगर लोअर केस या अपर केस अल्फ़ाबेट्स बीच में आते हैं तो मैं आपको ख़ास तौर पे आपका ध्यान आकर्षित करता हूँ कि यहाँ पे ये वाले जो हमारे अक्षर हैं लोअर केस में हैं और ये वाले अक्षर हमारे अपर केस में हैं और आपको उनको हूबहू फॉलो करना होता है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे अगर हम लेते हैं जैसे के इक्वल टू थर्टी, अब आप देखोगे कि कैपिटल के की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी। अब अगर मैंने स्मॉल के अगर यहाँ पे लिख दिया है, स्मॉल के को मैंने कह दिया सिक्सटी, अब आप देखोगे स्मॉल के की वैल्यू यहाँ पर सिक्सटी आ गई। और जबकि आप अगर कैपिटल के को फिर से देखोगे तो इसकी वैल्यू यहाँ पे थर्टी आ गई। मैंने स्मॉल के और कैपिटल के इसलिए लिया हुआ है इसको दैट कि दोनों को आपको पहचानना आसान रहेगा। और इसी तरीके से आप अगर देखोगे कैपिटल एन, कैपिटल एन को आपने लिया सेवेंटी और आप यहाँ पे स्मॉल एन की वैल्यू को अगर देखते हो तो ये देखिए कुछ और आ रही है हंड्रेड, जो आपने कभी पहले इस्तेमाल करी होगी। लेकिन अब अगर आप अगर स्मॉल एन की वैल्यू अगर दे दोगे पचास तो देखिए एन की वैल्यू आ जाएगी पचास। तो ये आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा अपनी प्रोग्रामिंग करते समय। अब मैं आपको एक और बहुत इंपॉर्टेंट कमांड के बारे में बताना चाहता हूँ। देखिए, जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में अपनी प्रोग्रामिंग करते हैं तो हमारी जो न्यूमेरिकल वैल्यूज़ जिसके ऊपर हम कुछ अपना मैथमेटिकल ऑपरेशंस दिखाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, एक से ज़्यादा होती हैं। अब तक आपको मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल लिए हैं, उदाहरण लिए जहाँ पे मैंने, मैंने लिया x equal to two, y equal to three इत्यादि। लेकिन अगर आपके पास एक से ज़्यादा वैल्यूज़ हैं तो उनको आर में कैसे इनपुट किया जाए, तो उन वैल्यूज़ को आर में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास एक कॉन्सेप्ट होता है डेटा वेक्टर, उसको हम कहते हैं। और यहाँ पे आपको ये थोड़ा सा सावधानी बरतनी है कि ये जो वेक्टर है ये बहुत जगह इस्तेमाल होता है। वेक्टर हमारा फिजिक्स में भी होता है, डायरेक्शनल वेक्टर होते हैं, वेक्टर कैलकुलस होता है इत्यादि। तो ये हमारा एक सिंपली डेटा वेक्टर है जो खाली डेटा को स्टोर कर रहा है, लेकिन उसके अंदर वेक्टर कैलकुलस या जो मैट्रिक थ्योरी में वेक्टर होता है वैसी प्रॉपर्टी कोई नहीं है। तो अगर आपको अपने डेटा का एक वेक्टर अगर क्रिएट करना है तो आर में उसका कमांड होता है, आप पहले लिखिए C, small C lower case में, लोअर केस सी, और पैरेंथेसिस में आपकी जो जो वैल्यूज़ हैं आप उनको कॉमा के साथ में लिख दीजिए, तो वो आपका एक डेटा वेक्टर बन जाएगा। और उसके बाद में से जो भी ऑपरेशंस होंगे वो उस वेक्टर के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ हैं सारी सारी वैल्यूज़ के ऊपर ऑपरेशन होंगे। तो जैसे देखिए उदाहरण के लिए आप अगर देखिए, मुझे अगर वन टू थ्री फोर फाइव को यहाँ पर असाइन करना है और हमने लिखा खाली वाई, तो ये एक एरर दे रहा है। मैंने इसमें पैरेंथेसिस भी लगा दिया, फिर भी लेकिन ये हमको एरर दे रहा है। और जब मैंने लिखा सी और साथ में पैरेंथेसिस के अंदर ये पांचों वैल्यू लिखी, देन इसने मुझे वन टू थ्री फोर फाइव पांचों वैल्यू दे दी। तो चलिए हम आपको ये वाली बात हम आपको आर में करके भी दिखा कहते हैं पहले। अब देखिए मुझको एक वैल्यू देनी थी, सपोज मैंने दिया y इक्वल टू टू, तो देखिए y की वैल्यू आ गई टू। लेकिन जैसे ही मैंने y की मैंने एक से ज़्यादा वैल्यू देना शुरू की, वन टू थ्री फोर फाइव, ये देखिए ये कह रहा है कि हम नहीं लेंगे उसको, इसको पढ़ने में दिक्कत आ रही है। अब हमने इसमें से चलिए पैरेंथेसिस भी लगा दिया, तो भी कह रहा है कि गलत है ये, और आप देखेंगे तो ये पहली वाली वैल्यू को लिए बैठा हुआ है। अब हमने इसके अंदर यहाँ पे लगा दिया command C, small C, lower case C, और जैसे ही मैंने किया इसने उसको एक्सेप्ट कर लिया। अब आप देखोगे y की वैल्यू आपकी आ गई 1 2 3 4 5। तो इसी तरीके से इसको हम बोलते हैं ये हमारा वेक्टर है, काहे का, डेटा का। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि y हमारा एक डेटा वेक्टर है। तो किसी भी डेटा को आपको डेटा, डेटा वेक्टर में कन्वर्ट करने के लिए आप सी कमांड का इस्तेमाल करिए और उसको सारी सारी वैल्यूज़ को पैरेंथेसिस के अंदर आप लिख दीजिए। अब इसके बाद हम आपको एक और इम्पॉर्टेंट कमांड बताते हैं, वो है mode, M O D E mode. यह जो मोड होता है ये हमारे जो डिफरेंट are के ऑब्जेक्ट होते हैं, नंबर्स होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं इत्यादि, ये उनके बारे में बताता है कि उनका मोड क्या है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा एक सावधानी बरतनी है। जैसे हम स्टैटिस्टिक्स में पढ़ते हैं मीन, मीडियन, मोड, तो यह जो मोड हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं ये मोड स्टैटिस्टिक्स वाला मोड नहीं है। अब समस्या क्या है कि आर में आप आगे देखेंगे मीन निकालने के लिए हमारा कमांड है मीन, मीडियन निकालने के लिए मेरा कमांड है मीडियन। तो लोग समझते हैं कि मोड निकालने के लिए हमारा कमांड होगा मोड, लेकिन यहाँ पे मोड वो स्टैटिस्टिक्स वाला मोड नहीं है जहाँ पर हम मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग वैल्यू को निकालते हैं। लेकिन ये मोड हमारा ऐसा है जो हम बचपन में एक चैप्टर जैसे पढ़ते थे, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, जैसे हमारे यातायात के क्या-क्या साधन होते हैं, बैलगाड़ी है, हवाई जहाज़ है, ट्रेन है इत्यादि। तो ये हमारा वो वाला मोड है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब कैसे देखिए, हम उदाहरण लेते हैं, आपको करके दिखाते हैं। हमने कहा एक वैल्यू ले ली x इक्वल टू सिक्स। अब x का मैंने मोड देखा तो क्या आ गया, इसके लिए हमने देखने के लिए लिख दिया मोड एम ओ डी ई, सब कुछ लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में, और ब्रैकेट में पैरेंथेसिस में लिख दिया मैंने x। इसका मोड आप देखोगे तो ये क्या आ गया, न्यूमेरिक। और उसी तरीके से हमने एक वर्ड लिया एप्पल, जो हमारा कैरेक्टर है, और इसको मैंने y वेरिएबल में स्टोर कर दिया। और इसका जब मैंने मोड चेक किया तो जैसे मैंने लिखा मोड y, तो ये आ गया कैरेक्टर। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे x जो नंबर था उसका मोड है न्यूमेरिक, और जो y हमारा कैरेक्टर है इसका मोड है कैरेक्टर। और यही ऑपरेशन आप अगर यहाँ पे भी देखने की कोशिश करोगे अब आर कंसोल में, तो आपको ऐसी स्क्रीनशॉट दिखाई देगा। हम आपको करके भी दिखाएंगे अभी।
अभी हम यहाँ पे चूँकि खाली नंबर और कैरेक्टर की बात कर रहे हैं, इसलिए हम आपको खाली यहाँ पे अभी दो ही उदाहरण दिखा रहे हैं। हमारे और भी कुछ मोड्स होते हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। जैसे देखिए, मैंने यहाँ यहाँ पे ले लिया x equal to sixty, इसका हमारा मोड क्या हो गया, न्यूमरिक, और y को मैंने ले लिया एप्पल, तो मोड ऑफ y हमारा क्या हो गया, कैरेक्टर। तो ये हमारा इसका मोड है। अब जैसा मैंने बताया कि अभी तक तो मैंने खाली चूंकि कैरेक्टर और नंबर की ही बात करी है, लेकिन अगर हम बाकी देखेंगे तो हमारे पास आर सॉफ्टवेयर में और तरह के, के भी मोड्स होते हैं, logical, integer, double, complex, raw, character, list, expression, name, symbol, function. इसके बारे में हमको जब जब आवश्यकता पड़ती रहेगी हम उसको इस्तेमाल करते रहेंगे। लेकिन ये आपके लिए समझना और जानना बहुत आवश्यक है कि हमारे ये ये मोड्स होते हैं। अब जो भी हमने नंबर अपना लिया उसका कोई ना कोई मोड होगा, लेकिन उसी में हमारा एक और कमांड होता है स्टोरेज मोड। स्टोरेज मोड का मतलब पता है क्या होता है? हम कोई भी वैल्यू को जो हमको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रही है उसको आर सॉफ्टवेयर अपने अंदर किस मोड में स्टोर कर रहा है। तो जब भी हम ये वाला कमांड इस्तेमाल करेंगे storage dot mode, S T O R A G E dot M O D E और पैरेंथेसिस में अपना वैल्यू या वेरिएबल लिख देंगे, तो ये हमको इस आर्ग्यूमेंट के अंदर जो वैल्यू लिखी है उसका स्टोरेज मोड बता देगा। और यूजुअली ये हमारे जो फंक्शंस होते हैं, जो हमारी और जो हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती हैं, जैसे सी है, फोर्ट्रॉन है, उसके द्वारा हम अगर किसी अपने फंक्शन को कॉल करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ भी हमारे स्टोरेज मोड होते हैं। तो इस कमांड के द्वारा हमको यह सुविधा मिल जाती है कि ये आर इंश्योर करता है कि हमने जिस आर ऑब्जेक्ट को हमने जिस डेटा टाइप से उम्मीद करी थी वही यहाँ पे उसी रूटीन को कॉल किया गया है। तो ये उन लोगों के लिए जो जब हम फोर्ट्रॉन या सी या बाकी लैंग्वेजेस में से किसी फंक्शन को कॉल करने की कोशिश करेंगे तब ये वहाँ पर इस्तेमाल होता है। अब कैसे कि अगर हम कहें कि हमारा कोई वेरिएबल है जिसका मोड है लॉजिकल, तो उसका जो स्टोरेज मोड भी लॉजिकल होगा। लेकिन अगर हमारा कोई वेरिएबल है जिसका मोड है न्यूमेरिक, तो उसका स्टोरेज मोड इंटीजर या डबल दोनों हो सकता है। कोई हमारा मोड है कॉम्प्लेक्स, तो उसका स्टोरेज मोड भी कॉम्प्लेक्स हो सकता है। किसी का मोड अगर है कैरेक्टर तो उसका स्टोरेज मोड, मोड भी कैरेक्टर रहेगा, और किसी का मोड है रॉ तो ये स्टोरेज मोड भी इसका रॉ रहेगा। अब ये वाली जो बातें हैं ये उन लोगों के लिए ज़्यादा आवश्यक होती हैं जो लोग प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, बड़ी बड़ी प्रोग्रामिंग कर रहे हैं। इसलिए हम इसके बारे में यहाँ पे बहुत ज़्यादा विस्तार से बात नहीं करेंगे, लेकिन मैं आपको ये दिखाना चाहता था कि ऐसा ऐसा होता है और इसको अगर हम ऑपरेट करेंगे तो हमारे साथ क्या-क्या हमारे आउटकम्स आएंगे।
तो इसी बात को देखिए हम यहाँ पे आपको उदाहरण के तौर पे दिखाते हैं कि अगर हम कोई वैल्यू लेते हैं x equal to six, ये हमारी क्या है, न्यूमरिक। अब इसका अगर हम स्टोरेज मोड देखें तो देखिए आ जाएगा डबल। और ऐसे ही अगर हम कोई एक वैल्यू ले लें ट्रू, तो ये हमारी क्या है, लॉजिकल। इस वैल्यू का अगर हम स्टोरेज मोड देखें तो ये क्या आ जाएगा, लॉजिकल। और अगर हम कोई एक कैरेक्टर ले लें एप्पल, और उसका अगर हम स्टोरेज मोड देखें तो ये हमारा क्या आ जाएगा, कैरेक्टर। और यही इसका देखिए स्क्रीनशॉट भी है। तो आप अगर यहाँ पर देखने की कोशिश करिए कि हमारे पास कई तरह के मोड्स होते हैं और कई तरीके के स्टोरेज मोड्स होते हैं, और उनको हम जैसे जैसे हमारी आवश्यकता पड़ती जाती है हम उसके अनुसार हम उसको वहाँ पे यूज़ करते जाते हैं, राइट। तो चलिए हम आपको ये वाले कमांड आर कंसोल पर भी करके दिखाते हैं। जैसे कि मैंने देखी यहाँ पर एक x की वैल्यू ले ली 50, तो x का हमारा मोड क्या हो गया, न्यूमरिक। लेकिन हम इसका जब स्टोरेज मोड निकालेंगे तो ये हमारा आ गया डबल। और y ऐसे ही मैंने एक ले लिया सपोज अनाना कैरेक्टर है ये। अब हम स्टोरेज मोड ऑफ अगर हम y निकालते हैं तो देखिए ये क्या आ जाएगा, कैरेक्टर। और उसी तरीके से अगर हम एक वेरिएबल लेते हैं z, इसको हम कहते हैं ट्रू, और इसका अगर हम स्टोरेज मोड निकालते हैं तो देखिए क्या आ जाता है, लॉजिकल। और अगर हम इसी में z की जगह अगर हम यहाँ पे फॉल्स भी ले लेते हैं तो देखिए z का मोड क्या आ जाएगा, लॉजिकल। तो ये हमारा स्टोरेज मोड होता है और ये हमारे मोड का जो ऑप्शन है उससे अलग होता है। अब अंत में मैं आपको एक कमांड और बताना चाहूँगा, और ये हमारे जो कमांड है ये इन्फिनिटी के बारे में है। इन्फिनिटी अर्थात जो हमारा एक नंबर होता है, नंबर तो नहीं कहना चाहिए, जो इन्फिनिटी जो एक रिज़ल्ट आता है, जैसे कि हम अगर हम तीन को शून्य से अगर हम डिवाइड करें तो हमारा उत्तर आता है इन्फिनिटी। अब होता क्या है कि जब भी कभी हम कोई प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं तो उस प्रोग्राम में बहुत सारे स्टेप्स होते हैं और एक स्टेप्स का जो आउटपुट है वो अगले स्टेप में इस्तेमाल होता है। तो बहुत बार क्या होता है कि जब हम किसी आउटपुट को देख रहे हैं, कभी-कभी आउटपुट में हमारे एरर आने लगती है और वो कहता है कि आपकी वैल्यू इन्फिनिटी हो रही है। बहुत बार क्या होता है कि आपने किसी स्टेप में आपका ऐसा आउटकम आ गया जो शून्य के बहुत क्लोज करीब है, और जैसे ही आपने उस आउटकम को अपने आगे वाले स्टेप में किसी संख्या से डिवाइड किया तो उसका आंसर आ जाएगा इन्फिनिटी। अब प्रोग्राम तो काम नहीं करता है, उस कंडीशन में हमारा एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि मुझको कहीं से ये पता चल जाए कि किस स्टेप पर जो हमारा ऑब्जेक्टिव आ रहा है, किस स्टेप पर जो हमारा उत्तर आ रहा है, वह इन्फिनिटी है कि नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास दो कमांड होते हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक है इस डॉट फाइनाइट और दूसरा है इस डॉट इनफाइनाइट। इसके द्वारा हमको ये पता चल जाता है कि जो हमारा आउटकम है क्या वो फाइनाइट है या क्या वो इनफाइनाइट है। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम कहते हैं थ्री अपॉन ज़ीरो, ये जो सिंबल है बैक स्लैश का, ये हमारा डिवीज़न का ऑपरेटर है। इसके बारे में हम डिटेल में अगले टर्न पे बात करेंगे। इसका हमारा उत्तर आता है I N F, जिसका मतलब है इन्फिनिटी। अब अगर हम इन्फिनिटी में पाँच को ऐड करेंगे five plus I N F, तो ये तो, तो भी हमारा इन्फिनिटी रहेगा। अब हमको ये देखना है कि ये जो वैल्यू हमारी आई है five plus I N F, इसको हम एक्स में स्टोर कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या ये फाइनाइट है। इस डॉट फाइनाइट और पेरेंथेसिस में लिख दिया एक्स, उत्तर आ गया फॉल्स, ये भाई फाइनाइट नहीं है। और जब मैंने क्रॉस चेक किया कि इस डॉट इनफाइनाइट एक्स, इसने कह दिया हाँ ये वैल्यू इनफाइनाइट है। और यहाँ पे आप अगर देखेंगे इसी बात का देखिए यहाँ पे स्क्रीनशॉट है। तो इस कमांड के द्वारा हम आपको ये बता सकते हैं आर सॉफ्टवेयर के अंदर कि कोई आउटकम या कोई नंबर हमारा इन्फिनिटी आने वाला है या नहीं। चलिए इसी काम को ज़रा सा हम आर में करके देखते हैं। तो देखिए हमने अगर मान लीजिए फोर अपॉन ज़ीरो किया तो आंसर हमारा आ जाएगा I N F, जिसका मतलब इन्फिनिटी है। अब हमने कोई एक वेरिएबल ले लिया, मैंने कर दिया nine plus I N F, तो I N F भी हमारा एक रिजर्व वर्ड है। अब जब हमने कहा कि इस डॉट फाइनाइट क्या एक्स, तो ये हो गया फॉल्स। अब हमने कहा कि इस डॉट इनफाइनाइट एक्स, आंसर आ गया ट्रू, अर्थात ये सत्य है। इसके द्वारा अब आपने देखा कि आपको कोई भी वेरिएबल है उसके बारे में, वो वेरिएबल हमारा इन्फिनिटी है कि नहीं है, हम उसके बारे में बहुत आसानी से मालूम कर सकते हैं। तो इस कमांड के साथ में अब हम इस लेक्चर में यहाँ पर रुकते हैं और आपने देखा कि मैंने आपको कई सारे छोटे-छोटे कमांड्स के बारे में इस लेक्चर में और इसके पहले वाले में बताया था। और जैसा मैंने पहले कहा था कि देखिए हम जब भी कभी कोई भी सॉफ्टवेयर की बात हम सीखने की करते हैं तो हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो हम पहले सॉफ्टवेयर की पूरी पूरी थ्योरी पढ़ लें उसके बाद हम सॉफ्टवेयर में काम करें, या हम पहले हम एक सॉफ्टवेयर के अंदर आ जाएं, उनको सीखने की कोशिश करें। कुछ कमांड्स हम सीख पाएंगे, कुछ कमांड्स हम बाद में सीख पाएंगे, और लेकिन अंत में हम सारे सारे कमांड्स सीख जाएंगे। तो हमने जैसा बताया था कि हमने दूसरी अप्रोच का को फॉलो किया है, इसीलिए आप देखेंगे कि आज हमने इस लेक्चर में और इसके पिछले वाले लेक्चर में बहुत सारे छोटे-छोटे कमांड्स थे। इसमें से कई कमांड ऐसे थे जो आप लोग पहले इस्तेमाल भी कर चुके हैं, लेकिन मैंने उसको आपको फॉर्मली बता दिया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये सारे सारे कमांड से या मैंने आपको सारे कमांड से आपका परिचय करा दिया है। आर में इसके अलावा भी बहुत सारे कमांड्स हैं, लेकिन मेरा ऑब्जेक्टिव कुछ और था। मैंने यहाँ पे कुछ ऐसे कमांड्स को सेलेक्ट किया है कि जिनको समझने के बाद आप अगर कोई भी किताब से या किसी भी रिसोर्स से आप अगर आर के बाकी कमांड्स को समझने की कोशिश करेंगे तो, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि वो आपको देख के समझ में आ जाएगा। जैसे आपने यहाँ पे इस डॉट कैरेक्टर या इस डॉट न्यूमरिक की बात करी है। अब अगर आपके पास कोई कमांड आता है इस डॉट मैट्रिक्स, आपको देख के नहीं लगेगा कि ये तो उसी तरह का कमांड है, और जिस तरह से पहले मैंने चेक किया था कि कोई हमारा वेरिएबल न्यूमरिक है या कैरेक्टर है, उसी तरह उसी तरीके से ये हमारा मैट्रिक्स को भी क्रॉस चेक कर रहा है। या अगर हमारे पास कोई कमांड आता है एस डॉट मैट्रिक्स, इसका मतलब तो यही हुआ कि जिस तरीके से हमने एस डॉट न्यूमरिक और एस डॉट कैरेक्टर में मैंने नंबर को कैरेक्टर में, कैरेक्टर को नंबर में इत्यादि में बदलने की कोशिश करी थी, उसी तरीके से शायद उस, उस वेरिएबल को मैट्रिक्स फॉर्मेट में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये मेरा उद्देश्य था इन दो लेक्चर्स में इन सारे कमांड्स को दिखाने का। तो अब मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इन, अ, जो भी आज हम लोगों ने कमांड सीखे हैं उनको एक बार अपने हाथ से यूज़ करने की कोशिश करिए, कुछ प्रैक्टिस करिए, कुछ और एग्जाम्पल्स लीजिए, वहाँ पे आप उनको एग्जीक्यूट करिए, और हम आपको अगले लेक्चर में मिलने फिर से आएंगे और जिसमें हम आपको कुछ और कमांड्स के बारे में बताएंगे। आप प्रैक्टिस करिए और हम आपको जब तक मिलने आते हैं तब तक के लिए गुड बाय।